दोस्तों आप लोग देख सकते हैं सामने में मतलब किस चीज़ का यह पौधा है ठीक है तो हम बताने वाला है जो संगने था जो काचा बादाम जो फेमस हुआ था पुड़ा भाव हिंदुस्तान में उसी के बारे में कुछ बोलना चाहते हैं आप लोग देख सकते हैं यतना दूर तक दिखाई देगा पुड़े यही सब पौधा है तो इसमें क्या चीज़ है तो बताते हैं काचा बादाम जो बोलता है कैसे बनता है देखिए कैसे खेती करता है काचा बादाम का तो यह रहा एक पौधा काचा बादाम का ठीक है तो आप लोग बोलिएगा कि इसमे में नहीं होता है इसका मिट्टी के नीचे में होता है देखें यह तो मतलब पवधा इसको पकड़ें और इसको उठाएं देखिए यह रहा काचा बदाम मिट्टी का तड़ में होता है यह देखिए देखने में कितना खुबशूरत है काचा बदाम ऐसे ही होता है जब यह होता है बढ़ियां से पकता है मतलब अंदर ऐसे फोड़ेंगे तो आवाज होगा तो जब यह पकेगा तो इसमें आवाज होगा तो उसके बाद इसको उठाता है इसे करके मट्टी से उठाता है उसके बाद ले जाके इसको मतलब छुटाता है मतलब किसी की तरह से यही रहा काचा बदाम सबसें भारत वर्स में हुआ था गाय सोंग काचा बदाम का जितना दूर दूर तक देख रहे हैं पुड़ा मतलब काचा बदाम का पोधा है चाड़ो तरफ और इसका फूल भी देख सकते हैं जो फ्लावार्स है वह चोटा चोटा वह सब तो देखा दिने आप लोग को काचा बदाम कैसे बनता है वा कैसे खेती होता है इसका इसका इसको बाद इसको जहरता है तो देखाते हैं आप लोग को कैसे होता है काचा बदाम का काम तब जा और चलिए इसको ले जाते हैं हम उठाके खाएंगे तो यह देखिए दोस्तों तयारी अभी काजा बदम का जो हो रहा है देखिए तो इसको जो तयारी करने में बहुत मतलब मेहनत लगता है कि खेट से मतलब लेके आता है उसके बाद इसको जहरता है बनाता है तब जो आप देख सकते हैं पहर होता है बोहत Zack ह dif객 has multiply these recording this video विडियो विडियो के लिए तो यहींसे होता है तयारी इससे आह जाता है काचा बारद हमका इसी लिए विडियो और आप लो कर दो दो